So in this video we'll talk about important reading tips. अगर आप भी रीडिंग करने के बाद ऐसे दिखते हो और ऐसा बनना चाहते हो तो ये जो वीडियो है इसको अच्छे से समझ लो, क्योंकि इसके बाद अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो ये सारी स्किल्स को तो आपकी रीडिंग जो है वो परमानेंटली इम्प्रूव हो जाएगी, ये गारंटी के साथ बोलता हूँ मैं। क्या टिप्स हैं? टिप्स नहीं बोलूँगा इसको, मैं स्किल्स बोलूँगा। बेसिकली टिप्स जो होती हैं वो होती हैं कि शॉर्ट टर्म आप कुछ ईजिली कुछ चेंज कर सकते हो अपनी रीडिंग में, लिसनिंग में। स्किल्स जो होती हैं वो मेथड्स होते हैं जिनको आपको सीखना पड़ता है। फर्स्ट जो स्किल है वो है स्किमिंग। स्किमिंग में क्या करते हो आप? फास्ट रीडिंग करते हो। फास्ट रीडिंग वही कर सकता है जिसकी रीडिंग बहुत अच्छी है, जिसने बहुत सारे नॉवेल्स, बुक्स या आर्टिकल्स पढ़े हुए हैं, जो न्यूज़पेपर डेली पढ़ता है। स्किमिंग का मतलब होता है कि आपको फास्ट रीड करना है, वर्ड टू वर्ड रीड नहीं करना, और आपको एक मीनिंग निकालना है। फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पे एक पैराग्राफ है, अगर हम ये पैराग्राफ देखेंगे तो इसमें आप वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ते हो। आप देखोगे ट्रैवलिंग थाईलैंड से इस साल में इस बंदे की बात हो रही है, जो इम्प्रेस हुआ है, वर्ब्स पे ध्यान दोगे, रूफटॉप सोलर हीटिंग सिस्टम से जो काफ़ी घरों पे था, एनर्जी जो सन से लेता है, जो एब्जॉर्ब करता है प्लेट में, हीट करता है वाटर को फॉर डोमेस्टिक यूज़। इसमें सारी चीज़ें नहीं पढ़ी हमने। सो, इस चीज़ को जो मैंने करके दिखाया है आपको, इसको स्किमिंग बोलते हैं। इसमें हमने बिल्कुल वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ा है। अगर आप ऐसे क्वेश्चंस कर रहे हो जिसमें हेडिंग्स हैं तो ये आपके काम आती है स्किल। तो इसमें क्या करना होता है, अगर आपको हेडिंग्स में प्रॉब्लम है तो स्किमिंग अगर आप सीख लेते हो, जैसे मैंने अभी बताया कि आपको कुछ कुछ वर्ड्स पढ़ने हैं, या तो प्रॉपर नाउन्स हों, एडजेक्टिव्स हों या वर्ब्स हों, जिससे आपको ओवरऑल मीनिंग पता लग जाए कि इस पैराग्राफ में किस चीज़ की बात की है। आपको बिल्कुल एक्यूरेटली नहीं जानना, आपको अंदाज़ा लगाना है। 75 टू 80% भी आपको पता लग जाता है तो आप इजीली हेडिंग्स ठीक कर सकते हो। सो इसको बोलते हैं स्किमिंग। अगर आप स्किमिंग की जगह प्रॉपर रीडिंग करने बैठ जाते हो, वर्ड टू वर्ड एक एक चीज़ को समझते हो, तो जो लिस्ट ऑफ हेडिंग्स जैसे क्वेश्चन है वो आप नहीं कर सकते रीडिंग में ईजीली। अगर आप करोगे ऐसे तो आपका बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। सेकंड जो स्किल आती है जो आपको आनी चाहिए वो है स्कैनिंग। स्कैनिंग की आपको लोकेशन फाइंड करनी है। जब भी आप कोई भी क्वेश्चन ielts की रीडिंग में करते हो तो आपको पहले लोकेशन फाइंड करनी होती है। तो उसके लिए मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स गलती करते हैं इसमें। जैसे उनको एक क्वेश्चन मिलता है, वो क्वेश्चन को जब पीछे आके चेक करते हैं लोकेशन फाइंड करने के लिए, तो ऐसे रीड करना स्टार्ट कर देते हैं वो वर्ड्स को, वो सेंटेंस को प्रॉपरली रीड करते हैं धीरे धीरे। बट उससे क्या है, आपकी जो स्कैनिंग है वो प्रॉपरली काम नहीं करती। आप लाइंस को रीड करना स्टार्ट कर देते हो, जिसकी वजह से आपको क्वेश्चन की लोकेशन फाइंड करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। आपको क्या करना है, जैसे आपके पास कोई क्वेश्चन है, फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है स्टॉप, ये वर्ड है क्वेश्चन में आपके पास या कोई और वर्ड है, तो आपको ये वर्ड सेलेक्ट कर लिया, ऐसे दो या तीन वर्ड आपको सेलेक्ट करने हैं। फिर आके आपको कुछ भी रीड नहीं करना। स्कैनिंग का मतलब है आप सिर्फ जो वर्ड आपने उठाए हैं क्वेश्चन से वो आप यहाँ पे आके चेक कर रहे हो कि कहाँ पे वैसा वर्ड लिखा हुआ है। आपको कोई भी सेंटेंस रीड नहीं करना जब तक आप उस वर्ड को फाइंड नहीं कर लेते जो वर्ड आपकी क्वेश्चन में गिवन है। Next, detailed reading. Detailed reading आपको कुछ क्वेश्चंस में करने के लिए आनी चाहिए, जैसे कि एमसीक्यूज़। एमसीक्यू में अगर आप ऊपर ऊपर से पढ़ोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि कौन सा A B C D option choose करना है। तो आपको वहाँ पे अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए डिटेल रीडिंग के लिए। आपको एटलीस्ट 95% इंग्लिश जो है, जो भी आप पढ़ रहे हो उसको समझ में आना चाहिए आपके कि क्या लिखा हुआ है वो, तो आप कर सकते हो। कुछ क्वेश्चंस में ही आपको डिटेल्ड रीडिंग करने की नीड है। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आप स्किमिंग एंड स्कैनिंग स्किल के साथ कर सकते हो। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि स्टूडेंट्स जब भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं IELTS रीडिंग में, वो गलत टाइम पे गलत स्किल को यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे ही फॉर एग्जांपल अगर आप कार चला रहे हो और आप गलत गियर डाल के गलत टाइम पे चला रहे हो, गलत स्पीड पे, तो वो आपको प्रॉब्लम देगी। वैसे ही अगर आप रीडिंग कर रहे हो और आप गलत स्किल को यूज़ कर रहे हो गलत टाइम पे, तो आप स्मूथली रीडिंग नहीं कर पाओगे। सो स्किमिंग वंस अगेन कब यूज़ करना है, जब आपको ओवरऑल हिंट लेना है पैराग्राफ का कि पैराग्राफ में क्या लिखा है। स्कैनिंग आपको तो करनी है जब आपके पास कुछ वर्ड्स हैं और वो वर्ड्स आपको पीछे टेक्स्ट में फाइंड करने हैं। डिटेल रीडिंग आपको तब करनी है जब आपको पूरा प्रॉपर मीनिंग समझना है कोई आंसर चूज करने के लिए, फॉर एग्जांपल एमसीक्यूज। अब इसको कैसे करना है, आप डेली ऐसा कर सकते हो, एक पैसेज पकड़ो, जो भी 900 वर्ड्स का एक पैसेज होता है IELTS में 20 मिनट्स के लिए, उसमें आप सिर्फ स्किमिंग प्रॉपरली आप इसको प्रैक्टिस करो। आपको कोई भी क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना, आपको जस्ट पैसेज चाहिए। पैसेज को आप देखोगे हमेशा वो एक एक पैराग्राफ में डिवाइडेड होता है। एक पैराग्राफ पहले 30 सेकेंड्स का टाइम लगाओ अपने फ़ोन पे, थर्टी थर्टी सेकेंड्स में स्किम करो, देन देखो कि क्या मीनिंग आपको उसमें समझ आता है, देन फिर उसको अच्छे से रीड करके देखो कि जो मीनिंग आपने निकाला है वो ठीक है। फिर second passage, second paragraph, second paragraph में अगेन 30 सेकेंड का टाइम लगाओ, स्किम करो। हर एक पैराग्राफ, जितने भी पैराग्राफ्स आपको पैसेज में दिए हुए हैं वो आप थर्टी थर्टी सेकेंड में फास्ट रीड करके उनका मीनिंग निकाल के देखो। इससे आपको आदत पड़ेगी स्किमिंग करने की।
स्कैनिंग, स्कैनिंग आप डेली कर सकते हो जब भी आप प्रॉपरली रीडिंग कर रहे हो, वन आवर का टाइमर लगा के क्लासरूम में कर रहे हो चाहे घर पे कर रहे हो, वो तो होगी होगी आपको, उसमें कोई नीड नहीं है ज़्यादा फोकस करने की। डिटेल्ड रीडिंग अगर आप अपनी अच्छी करना चाहते हो तो इसमें आपको ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। कोई भी पैसेज आप पकड़ो, सेंटेंस टू सेंटेंस उसको समझने की कोशिश करो, ट्राई करो, और जो वर्ड्स आपको नहीं आते हैं वो आपको नोट डाउन करने पड़ेंगे अगर आपको अपनी डिटेल्ड रीडिंग ठीक करनी है। डिटेल रीडिंग का मतलब है आपको हर एक वर्ड समझ में आना चाहिए। वो तभी समझ आएगा जब आपको वोकेबलरी आती होगी। वोकेबलरी सीखने के लिए ielts की रीडिंग बेस्ट हैं। जब भी आप कोई भी ielts की रीडिंग प्रैक्टिस कर रहे हो, जब भी सेंटेंस पढ़ रहे हो, कोई भी वर्ड आपको ऐसा मिलता है जो आपको नहीं पता, वो वर्ड उसी टाइम नोट करो अपनी नोटबुक में, उसके सिनोनिम्स लिखो, उसके ऑपोजिट वर्ड्स लिखो और उनको वीकली चेक करो कि जो वर्ड्स आपने लिखे हैं वो आपको याद हैं कि भूल गए हैं। So this was all about today. Again अगर आप ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस करते हो, ऐसा नहीं है कि मैंने आपको बता दी तो ये इम्प्रूव हो जाएगी। अगर आप प्रैक्टिस करते हो और आप ऐसे दिखते हो रीडिंग करने के बाद, तो आप डेफिनेटली ऐसे दिखोगे। Thank you.